सब्सक्राइब करू तलाब पर काम युद्स्तर पर जारी है करू तलाब के जीर्णो धार काम बहुत पहत्रीन तरीके से हो रहा है आज ये तलाब पर चोथा दिन है और इस तलाब के जीर्णो धार का काम बहुत ही बहुत बढ़िया तरीके से हो रहा है गाओं के लोगों का पूरी कोप्रेसन मिल रही है बहुत बढ़िया तलाब का काम हो रहा है देखिए आप बहुत ही शांदार तरीके से तलाब का काम हो और आज आपको पूरी अपडेट देंगे हम किस प्रकार से काम तलाप पर चल रहा है पस आप हमारे साथ बने रहें तो साथ ही अभी आज शाहम के बज़े हैं चार और चार बज़े के आपको अपडेट देते हैं किस प्रकार से देखिए समोरा के करू तलापर जीर्णो धार का काम वो देख रही है आप पूरा का पूरा बहुत बढ़िया तरीके से हुआ है चल रहा है इस पे काम और अभी यह देखिए आप मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि प्रदेश के माननिया मुख्या मंतरी स्री मनोहर लाल जी ने पहली बार ऐसा इनिसेटिव लिया जो आज तक कि किसी भी स्रकार ने नहीं लिया था जब से देश अजाद हुआ यह प्रदेश बना तब से लेकर अभी तक तलाबों के बारे में किसी ने भी कोई किसी प्रकार की सुद नहीं ली थी लेकिन माननिया मुख्या मंतरी स्री मनोहर लाल जी ने तलाब प्राधिकर्ण का गठन किया और तलाब प्राधिकर्ण के गठन के साथ साथ प्रदेश के ब्रित प्रायत पड़े तलाबों के जिर्णोधार का जिम्मा उठाया जिसके लिए सबसे पहले तलाबों का सर्वे कराया गया और तलाबों की पहचान की गई कि प्रदेश में तलाब वास्तों में हैं कितने तो सबसे पहले निकल कर आया कि हमारे रह रहकर मानिय मुख्या मंतरी स्रीम नौर लाल जी का हारदिक हारदिक धन्यवाद करते हैं कि उनके तलाबों की सुद्ध मानिय मुख्या मंतरी जी ने ली है तलाबों का जीर्णोधार हो रहा है ये बहुत ही संतोज जनक बात है कि कोई प्रदेश सरकार स्वच्ता को लेकर इतनी गंबीर है तलाबों के जिर्णोधार को लेकर इतनी गंबीर है जल संचन के साधन को लेकर इतनी गंबीर है कि वो पूरी तरह से प्रदेश के तलाबों के जिर्णोधार पर लगी हुई है और प्रदेश सरकार इसके लिए बधाई की पातर है तलाब पराधिकरन के माध स्ट्विक्स रूप में अब नजर आएंगे और इनके काया कलब के दिन शुरू हो गए हैं देखिए आप यह समोरा का करू तलाब है पहले इस तलाब की बहुत बुरी हालत थी आप सब को पता ही है और इस तलाब का हम पूरा अपडेट आपको लगातार देते रहेंगे कि ज सब्सक्राइब करें मेरे चैनल पर आप नए है तो चैनल को आप सब्सक्राइब करें मिलते हैं आपको फिर नहीं प्रेट के साथ तब तक के लिए जया हिन जया भारत बंदे मात्रम